नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं ग्राउंड रिपोर्ट और मैं हूं सौरभ शर्मा आपके साथ। आपको बता दें हम यहां विजय चौक पर मौजूद हैं और हमारे पीछे देश की संसद है, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अब से थोड़ी देर के बाद लोकसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर हुई चर्चा के जवाब में बोलना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्या बोलेंगे ये तो हमको अब से थोड़ी देर में ही पता चल पाएगा, लेकिन विपक्ष की तरफ से उनके ऊपर जो हमले किए गए, उनकी सरकार के बारे में जो बातें कही गई, जाहिर है आज प्रधानमंत्री उन सबका भी जवाब देंगे। प्रधानमंत्री जहां ये बताएंगे कि उनकी सरकार ने जो काम किया उसका देश में क्या असर रहा, साथ साथ वो ये भी बताएंगे कि विपक्ष जो उनसे बात जो उनके खिलाफ बोलता है, उनकी सरकार के खिलाफ बातें कहता है, वो कैसे राजनीति से प्रेरित है। तो प्रधानमंत्री आज अपना रिपोर्ट कार्ड तो रखेंगे ही, विपक्ष का स्कोर कार्ड भी बताएंगे। वो ये भी लगातार आपको बताएंगे कि ये आरोप जो लग रहा है कि सरकार एजेंसियों का दुरुपयोग करती है, ये एजेंसियों का दुरुपयोग नहीं बल्कि भ्रष्टाचार के खिलाफ उनके सरकार की की गई कार्रवाई है। तो प्रधानमंत्री के आज के भाषण पर का इंतजार हम सभी लोगों हम सभी को है, आपकी तरह ही। और उससे पहले लेकिन आज आज देश में जो एक बड़ी खबर छाई रही वो थी झारखंड में चंपई सोरेन सरकार का विश्वास मत। आज फ्लोर पर चंपई सोरेन को अपना बहुमत साबित करना था, जो उन्होंने कर लिया। हैरानी की बात यह है कि जब चंपई सोरेन अपने साथियों के साथ राज्यपाल से बहुमत आ, आ, होने का दावा करने के लिए गए थे और शपथ दिलाने के लिए मांग कर रहे थे राज्यपाल से, तब उन्होंने तिरतालीस विधायकों के समर्थन की बात कही थी, लेकिन आज विधानसभा में उनके पक्ष में पड़े सैंतालीस वोट और उनके खिलाफ यानी कि बीजेपी जो वहां पर विपक्ष में है उसके पक्ष में केवल उनतीस वोट पड़े। hemant soren जो ED की कस्टडी में थे, ED ने उनको गिरफ्तार किया, आज अदालत से इजाजत लेकर के वोट डालने के लिए, विश्वास मत में शामिल होने के लिए वो विधानसभा में मौजूद थे। उनको भी बोलने का मौका मिला और उन्होंने कहा कि ये मेरे खिलाफ नहीं बल्कि आदिवासी समाज के खिलाफ एक साजिश है और इस साजिश में राजभवन भी यानी कि राज्यपाल भी शामिल है। तो पहले आप देखिए कि आज झारखंड विधानसभा के अंदर क्या कुछ हुआ विश्वास मत के दौरान, फिर करते हैं आगे बात।
प्रस्ताव के पक्ष में सैंतालीस मत प्राप्त हुए। प्रस्ताव के विपक्ष में उनतीस मत प्राप्त हुए। इस प्रकार ये सभा वर्तमान मंत्री परिषद में विश्वास प्रकट करती है का प्रस्ताव पारित हुआ।
और hemant soren का भी जिक्र कर लें, आज hemant soren भी बोल रहे थे विधानसभा के अंदर और hemant soren ने यह कहा कि मेरी सरकार को गिराने के लिए साजिश रची गई। hemant soren ने यह भी कहा कि आदिवासी समाज का अपमान है। उन्होंने कहा कि मैं आदिवासी हूं तो क्या मेरे बारे में व्यक्तिगत टिप्पणियां की जाएंगी, मैं आदिवासी हूं तो क्या मैं महंगी गाड़ी में भी नहीं चल सकता। hemant soren ने आज कैसे अपने खिलाफ एक साजिश का इल्जाम लगाया और राजभवन को भी उसमें शामिल बताया, देखिए।
प्राण प्रतिष्ठा हुआ बाईस जनवरी को, राम राज आ गया, पहला कदम बिहार पड़ा। बेचारा एक पिछड़ा वर्ग का व्यक्ति की क्या हस होगी आप जानते हैं। दूसरा कदम झारखंड पर पड़ा, एक आदिवासी मुख्यमंत्री को निगलने का प्रयास। क्योंकि इस आदिवासी मुख्यमंत्री के शरीर में हड्डियां कुछ अधिक है, इसलिए उस हड्डी को निकालने के लिए ED उसका डिसेक्शन करने में लगी हुई है, ताकि हम कैसे इसको निगल जाए। लेकिन इतना आसान नहीं, गलती से गले में फंस गया तो पूरा का पूरा आंतड़ी फाड़ के बाहर निकल। इस वजह से संभल के खाने का कोशिश कीजिएगा। इस वजह से अध्यक्ष महोदय, मुझे कोई गम नहीं कि मुझे आज ED ने पकड़ा। जिस तरीके से बंधुदा का सदस्यता लिया, ये आप चुनाव नहीं लड़ सकते हैं, हो सकता है मेरा भी यही असर करे। सत्ता लोलुपता के लिए हम लोग कभी नहीं आए अध्यक्ष महोदय। लेकिन ये बात मैं इस सदन में कहना चाहूंगा कि झारखंड मुक्ति मोर्चा का उदय झारखंड के मान सम्मान स्वाभिमान को बचाने के लिए हुआ है, और इस मान सम्मान स्वाभिमान के प्रति जो भी बुरी नजर डालेगा उसको हम मुंह तोड़ जवाब देंगे, चाहे राजनीतिक रूप से हो, चाहे कानूनी रूप से हो, चाहे वो किसी भी जंग मैदान में हो। ये हमारा संकल्प।
hemant soren अपनी गिरफ्तारी को लेकर आज काफी नाराज भी दिखाई दिए। जाहिर है कि अब वो पूर्व मुख्यमंत्री हैं तो इसका मलाल भी उनके मन में रहा होगा। आज जब मीडिया ने उनसे बात करने की कोशिश की तो उन्होंने माइक झटक दिए। बाद में उन्होंने ये कहा कि मुझे अदालत ने मीडिया से बात करने के लिए मना किया है। उन्होंने ये भी दावा किया कि ED ने तो मुझसे ये भी कहा था कि आप विधानसभा में भी मत बोलिएगा। फिर आगे उन्होंने ये इल्जाम लगाया और ये दावा किया है कि एक दिन ऐसा भी आएगा जब देश की संसद से किसी सांसद को भी इसी तरीके से गिरफ्तार कर लिया जाए।
कोर्ट का आदेश है कि मीडिया के सामने या बाहर वक्तव्य नहीं देना है। तो हमने ED वाले से पूछा, क्या सदन में भी बात नहीं रखनी है? तो उन्होंने ये भी कहा, नहीं सदन में भी आप नहीं रख सकते। हम बोले वाह। तो मैंने कहा कि आइए स्पीकर साहब के चैम्बर में खड़े हो जाइए, बैठ जाइए, वहां से आदेश जारी कीजिए, फिर हम चुप हो जाएंगे। ये स्थिति है अध्यक्ष महोदय। अब उस दिन का इंतजार है। अभी तो गवर्नर हाउस का कोरम पूरा हो गया, अब विधानसभा से लोग कब अरेस्ट होंगे, राष्ट्रपति भवन से कब अरेस्ट होंगे, लोकसभा राज्यसभा से लोग कब अरेस्ट होंगे। अध्यक्ष, डेढ़ सौ दो दो सौ सांसदों का निलंबन, क्या अध्यक्ष महोदय ये इतिहास के सुनहरे पर सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा? अध्यक्ष महोदय, बड़ी विचित्र स्थिति देश में। आज हर चीज पिछले दरवाजे से हो रहा है। वक्त फिर गुजरे, फिर घूमेगा और फिर हम आपके सामने उपस्थित होंगे और इतनी मजबूती के साथ उपस्थित होंगे कि फिर जो षड्यंत्र कर रहे हैं वो षड्यंत्र आपके धरे के धरे रहे।
Hemant Soren ने आज उस रात का भी जिक्र किया जिस रात उनको ED ने गिरफ्तार किया था और, और उन्हें मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा देना पड़ा था। Hemant Soren ने कहा कि इकतीस जनवरी की रात काली स्याही में लिखी जाएगी, उस दिन लोकतंत्र की हत्या की गई थी और उन्होंने कहा कि जो साजिश रची गई उसमें राजभवन भी शामिल था। ED की इस साजिश को बस अंजाम उस रात दिया गया।
इकतीस दिसंबर इकतीस जनवरी जनवरी की जो काली रात, काला अध्याय देश के लोकतंत्र में नए तरीके से जुड़ा है। इकतीस तारीख रात को देश में पहली बार किसी मुख्यमंत्री का गिरफ्तार हुआ हो, गिरफ्तारी हुई हो, मेरे संज्ञान में नहीं है। ये मुझे लगता है ये पहला घटना है और मुझे लगता है इस घटना को अंजाम देने में कहीं ना कहीं राजभवन भी शामिल रहा है। और जिस तरीके से ये घटना घटित हुई है, मैं बहुत आश्चर्यचकित हूं, इसलिए कि मैं एक आदिवासी वर्ग से आता हूं। नियम कायदे कानून की जानकारी का थोड़ा अभाव रहता है। बौद्धिक क्षमताएं अभी हमारे विपक्ष के बराबर हम लोगों की नहीं है, लेकिन सही गलत की समझ तो हर इंसान भी रखता है, हर जानवर भी रखता है। अध्यक्ष महोदय, बड़ी सुनियोजित तरीके से बड़े लंबे समय से दो हज़ार बाईस से इकतीस तारीख को दिए गए अंजाम की पटकथा लिखी जा रही थी। बड़े तरीके से उस पकवान को बहुत धीमी आंच में पकाया जा रहा था, लेकिन ये इनकी जो पकवान है ये पकने को तैयार नहीं थे। लेकिन इन की इन प्रकार इन्होंने इस आधे अधूरे पकवान को अपने लिए परोसा और बड़ी सुनियोजित तरीके से मुझे अपनी गिरफ्त में लिया है।
विश्वास मत पर चर्चा के दौरान मुख्यमंत्री champai soren भी बोले। champai soren ने कहा कि ये ED C B I की मदद से विपक्ष की सरकारों को गिराने का सिलसिला महाराष्ट्र से शुरू हुआ था, लेकिन झारखंड में भी इसकी कोशिश की गई, इस साजिश को कामयाब करने की कोशिश की गई, लेकिन वो फेल हो गई।
बीजेपी का कहना है कि अभी कुछ समय में जो है एम एल ए और निकल सकते हैं, जे एम एम जे एम एम से एम एल ए निकल सकते हैं, उस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, उनका ही ये सब है, उनका आदत हो चुका है महाराष्ट्र से, बहुत जगह से उनका आदत बना है, इसीलिए हम उस परंपरा उस संस्कार से हम थोड़ा दूर है। इस तरह का हम नहीं कहीं कहते, उस तरह का हम जवाब देने को भी ठीक नहीं लगता।
अच्छा सर, मंत्रिमंडल विस्तार कब कर रहे हैं? क्योंकि
उसका जल्दी करेंगे,
बहुत जल्द।
दो तीन दिन में हो जाए।
जो बात champai soren ने झारखंड में कही, वही बात दिल्ली में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कही। अरविंद केजरीवाल ने कहा कि जिस तरीके से एजेंसियों का दुरुपयोग किया जा रहा है, उसका एक ही मकसद है, विपक्ष की सरकारों को किसी तरीके से अस्थिर करो।
और उसका उद्देश्य होता है कि इन सरकारों को किसी भी तरीके से गिराओ, भाजपा को सत्ता मिलाओ। अरविंद केजरीवाल ने कहा कि बड़ा दुखद है कि देश के एक मुख्यमंत्री के साथ ऐसा किया गया, देश के एक मुख्यमंत्री को केंद्र की एक एजेंसी ने गिरफ्तार किया। वो hemant soren के बारे में बोल रहे थे।
जब पुलिस ज्वाइन करता है तो एक बड़े आइडियलिज्म के साथ ज्वाइन करता है कि मैं देश के लिए काम करूंगा, समाज की रक्षा करूंगा, अपराधियों को पकड़ूंगा, क्राइम कम करूंगा, महिलाओं की सुरक्षा करूंगा। वो कभी ये नहीं सोचता कि मेरे से नौटंकी करवाएंगे ये। अब वो जो कल आया था, कल आए थे ऑफिसर्स क्राइम ब्रांच के, पाँच घंटे तक मेरे घर के सामने उनसे नौटंकी करवाई इन लोगों ने। पाँच घंटे तक उन्होंने आतिशी के घर के सामने नौटंकी, इसलिए थोड़ी पुलिस में ज्वाइन किया था उन लोगों ने। उनको भी बड़ा मैंने देखा, जासमीन उनसे पूछ रहा है तो वो बेचारा कोई जवाब नहीं दे पा रहा, कह रहा नहीं नहीं मीडिया के सामने नहीं, प्राइवेट में आ जाओ, बंद कमरे में आ जाओ, वहाँ बात कर लेते हैं। तो उसको भी कितना, उसके अंदर कितना बुरा लग रहा होगा उसको कि मैं मेरा दिल्ली पुलिस की एक तरह से कल बेइज्जती कर दी इन लोगों ने। उनके जो राजनीतिक पॉलिटिकल मास्टर्स हैं उन लोगों ने पूरी दिल्ली पुलिस की बेइज्जती कर दी। वो ये पूछ रहे हैं कि किन लोगों ने आम आदमी पार्टी के एम एल एज़ को खरीदने के लिए किन लोगों ने अप्रोच किया। ये किसी से छुपा है? सारी दुनिया जानती है। इस देश में एक ही पार्टी है जो सबको खरीद रही है। जिन्होंने गोवा में सरकार तोड़ के बनाई उन्होंने ही किया हमारा भी, जिन्होंने महाराष्ट्र में एन सी पी तोड़ी उन्होंने ही हमारे एम एल एज़ को, जिन्होंने महाराष्ट्र में शिवसेना तोड़ी, कर्नाटक में सरकार गिराई, राजस्थान में सरकार गिराने की कोशिश की। ये जो पूरे देश के अंदर जिन्होंने उन क्राइम ब्रांच के अफसरों को भेजा वही हैं इसके पीछे। इसमें पूछने की क्या ज़रूरत है? वो गलत किया। और झारखंड वाले जो मुख्यमंत्री को, सिटिंग सी एम को उन्होंने अरेस्ट करके गलत तरीके से अरेस्ट किया। आप जैसे ई डी का इस्तेमाल करके ऐसे तो ये कोई भी सरकार गिरा देंगे। महाराष्ट्र में सरकार गिरा दी इन्होंने, अब झारखंड के अंदर पूरी कोशिश तो इनकी सरकार गिराने की थी, वो सरकार गिरा नहीं पाई। उन्होंने अड़तालीस घंटे तक इंतज़ार किया कि झारखंड मुक्ति मोर्चा के लोग टूट जाएंगे। ये तो अच्छा है कि कोई नहीं टूटा अभी तक। तो ये ये जो चल रहा है देश के अंदर, डिक्टेटरशिप चल रही है, ई डी का इस्तेमाल करके चारों तरफ सरकारों को गिराया जा रहा है, गलत तरीके से जनतंत्र खत्म किया जा रहा है, ये देश के लिए सही नहीं है।
तो जो बात अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं या इससे पहले hemant soren ने कही, कांग्रेस पार्टी ये आरोप लगाती है कि देश के अंदर केंद्र की एजेंसियों का E D, C B I, I T का इस्तेमाल विपक्ष के खिलाफ ही किया जाता है और विपक्ष के खिलाफ इनको एक हथियार बना लिया गया है, इसको एक राजनीतिक टूल की तरह इस्तेमाल करती है केंद्र की सरकार। हो सकता है इस आरोप पर भी आज प्रधानमंत्री जब वो लोकसभा के अंदर बोलना शुरू करेंगे अब से थोड़ी देर के बाद तो वो कुछ कहें। प्रधानमंत्री का संबोधन आपको बता दें, यूं यूं तो शाम पाँच बजे का वक्त उसका सामने आया है, हमें देखना होगा प्रधानमंत्री कितने बजे बोलना शुरू करते हैं। लेकिन प्रधानमंत्री की स्पीच आप IndiaTV पर लाइव सुने, उससे पहले हम कुछ और राजनीतिक खबरों की चर्चा कर लेते हैं।
आपने झारखंड में आज कैसे विश्वास मत चंपई सोरेन ने हासिल कर लिया, ये खबर देखी। बिहार के अंदर विश्वास मत की तारीख अभी दूर है। बारह फरवरी को नीतीश कुमार को एक बार फिर अपना बहुमत साबित करना है, लेकिन उससे पहले जिस तरीके से विपक्ष के सांस विपक्ष के विधायकों की लामबंदी की जा रही है, विपक्षी दल अपने अपने विधायकों को सुरक्षित रखने के लिए पटना से दूर दूसरे राज्य में भेज रहे हैं, उसको लेकर के चर्चाएं हो रही हैं। कांग्रेस पार्टी ने अपने विधायकों को हैदराबाद शिफ्ट कर दिया है। ये बिल्कुल साफ है कि नीतीश सरकार को बहुमत हासिल करना है। ऐसे में नीतीश, जैसा हम झारखंड में देख रहे थे कि चंपई सोरेन को ये लगता था कि कहीं उनके विधायकों में तोड़फोड़ ना हो, उनके और कांग्रेस के, तो वहां के विधायकों को भेजा गया। लेकिन यहां तो नीतीश कुमार को बहुमत साबित करना है। चिंता हो रही है कांग्रेस के विधायकों को। नीतीश कुमार दावा कर रहे हैं कि उनकी सरकार के पास वहां जरूरी बहुमत के लिए जो एक सौ बाईस का आंकड़ा है उससे ज्यादा पर्याप्त बहुमत है, तो फिर कांग्रेस को किस बात का डर है? कांग्रेस पार्टी अपने विधायकों को आखिर पटना से हैदराबाद शिफ्ट करने के लिए मजबूर क्यों हुई? अब इस पर बात करेंगे, पहले देखते हैं कुछ बयान।
मेरी भी वजह वही है जो झारखंड वाले की थी।
क्या वजह है सर?
वहाँ भी बिहार में नीतीश कुमार को फिर से अपना बारह तारीख को पहले पाँच हुआ था floor test, फिर दस हुआ और अब बारह हुआ। तो floor test पर हम लोग उनको हराएंगे, इसके लिए आए हैं। और भी एम एल ए आ रहे हैं, दूसरे दलों के भी लोग आ रहे हैं, सब लोग आके हैदराबाद हम लोगों के लिए शुभ जगह है, इसलिए
सर कितने लोग अभी आए हैं और कितने आए?
सर कितने लोग अभी आए हैं सर?
सब प्राय सभी आ गए, एक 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 दो नहीं आए हैं, वो कल आ आ रहे हैं।
अच्छा, कितने दिन के लिए रखने वाले हैं, क्या है प्लान?
सर क्या प्लान रहेगा सर यहाँ से, कितने दिन के लिए रुकेंगे यहाँ पर, क्या प्लान रहेगा, कहाँ जा रहे हैं?
यहाँ तीन चार दिन के बाद फिर सारे चले जाएंगे।
अच्छा सर, ये एक चीज और ये भी जाने थे कि हाँ, अप्रोच क्या कोई आज कांग्रेस के नेताओं से बात की जा रही है?
किसकी तरफ से अप्रोच था सर आप, आप लोग की तरफ कोई अप्रोच हुआ है क्या सर? बीजेपी की तरफ से कुछ अप्रोच हुआ है क्या आप लोग के नीतीश कुमार की सरकार?
बी बीजेपी के एम एल ए, जे डी यू के एम एल ए हम लोगों को अप्रोच कर रहे हैं कि सर।
वही वही कोई अप्रोच?
कांग्रेस पार्टी के नेता जयराम रमेश, जो कि राहुल गांधी के साथ भारत जोड़ो न्याय यात्रा में घूम रहे हैं, उन्होंने आज कहा कि बिहार के अंदर विपक्षी जितनी पार्टियां हैं उनके आ, उनको तोड़ने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी और जे डी यू की तरफ से की जा रही है। वहाँ आर जे डी मुख्य दल है विपक्ष में, उसके अलावा कांग्रेस पार्टी है और भी कई विपक्षी दल हैं। जब उनसे प्रश्न किया गया कि इसी डर, इसी डर की वजह से या इसी वजह से क्या कांग्रेस पार्टी के विधायकों को हैदराबाद ले जाना पड़ा है, तो उनका जवाब देखिए।
और बिहार में जो प्रयास किया जा रहा है कि हमारे विधायकों को, आर जे डी के विधायकों को और अन्य दलों के विधायकों को एन डी ए में शामिल कराने की, वो भी पूरी तरीके से असफल होगा।
सर क्या यही वजह है कि बिहार के विधायक है सबको आप लोगों ने हैदराबाद शिफ्ट कर लिया है?
नहीं नहीं, हैदराबाद में कुछ बड़े बड़े ऐतिहासिक जगह हैं, चार मीनार है, बड़े बड़े महल हैं, वहाँ का मौसम अच्छा है, कई कारण हैं वो हैदराबाद जाते हैं, बेंगलोर जाते हैं।
ये तो बिहार में आपने विपक्ष के नेताओं की बात सुनी, लेकिन अगर सत्ता पक्ष की बात करें तो सत्ता पक्ष में लोगों को पूरा विश्वास है कि नीतीश कुमार ये बहुमत का आंकड़ा जरूर सिद्ध कर लेंगे। गिरिराज सिंह ने बड़ा कॉन्फिडेंस से दिखाते हुए ये कहा कि इसमें कोई परेशानी की बात नहीं साबित होने जा रही उनके लिए, लेकिन तेजस्वी यादव के लिए ज़रूर परेशानी है। तेजस्वी यादव बार बार कह रहे हैं कि खेला होना अभी बाकी है, तो अब दिन दूर नहीं है, पता चल जाएगा किसके साथ खेला होने जा रहा है।
विधानसभा के अंदर शक्ति परीक्षण होगा, उसमें भी ये सरकार सफल होगी पूर्ण रूपेण से। जिनका जो लोग कह रहे हैं तेजस्वी खेला खेला खेला, अब क्या करेंगे, खेला तो उनका खत्म हो चुका है।
लेकिन बिहार में कांग्रेस पार्टी के अपने विधायकों को हैदराबाद शिफ्ट करने को लेकर अगर सबसे तीखी प्रतिक्रिया किसी ने दी तो वो थे बीजेपी के नेता और प्रवक्ता कुंतल कृष्ण। कुंतल कृष्ण ने कहा कि कांग्रेस पार्टी का इस तरीके से अपने अपने ही विधायकों के ऊपर अविश्वास, ये बहुत ताज्जुब की बात है। हैरानी होती है कि पार्टी को अपने ही विधायकों पर भरोसा नहीं है।
कांग्रेस पार्टी अपने राजनीतिक कार्यकर्ताओं के साथ, माननीय विधायकों के साथ, माननीय सांसदों के साथ बंधुआ मजदूर की तरह व्यवहार करती है। कांग्रेस पार्टी को अपने ही माननीय विधायकों पर विश्वास नहीं है। इससे ज्यादा दुखद कुछ नहीं हो सकता है कि एक पार्टी को अपने राजनीतिक कार्यकर्ताओं पे, अपने माननीय विधायकों, सांसदों पे विश्वास नहीं है। बिहार और झारखंड के कांग्रेस के माननीय विधायकों को आला कमान के किसी तथाकथित आदेश पे यहां से वहां बंधुआ मजदूरों की तरह ले जाया जा रहा है। बिहार के माननीय कांग्रेस के विधायक पहले दिल्ली, फिर तेलंगाना भेज दिए गए हैदराबाद नवाबों का मकबरा देखने के लिए। यही व्यवहार है कांग्रेस पार्टी का अपने राजनीतिक साथियों के लिए। कांग्रेस पार्टी लोकतंत्र में विश्वास नहीं करती। वहां तो एक राजा का परिवार बैठा है, उसका आदेश और आप यहां से वहां जाते रहें। बिहार में एनडीए बहुमत साबित करेगी, क्योंकि बहुमत एनडीए के साथ है। कांग्रेस पार्टी बेहतर होगा अपने घर को संभाले, अपने राजनीतिक कार्यकर्ताओं को इज्जत देना सीखे।